उदाहरन दो प्रश्न दिये गए चित्र में रेखाएं A, B और C, D एक दूसरे को बिंदू O पर प्रतिछेद करती हैं यदि कोण A, O, C अनुपात कोण C, O, B बराबर साथ अनुपात आठ है तो सभी कोणों के मान ग्याद कीजिए हल प्रश्न में दिया गया है कोण A, O, C अनुपात कोण C, O, B बराबर साथ अनुपात आठ माना कोण A, O, C बराबर साथ एक्स समिकरण नंबर एक कोण C, O, B बराबर आठ एक्स यह हो गया समिकरण नंबर दो अब चित्र में देखिए रेखा A, B पर किरण O, C खड़ी है इसलिए रेखिए गुम बनता है और इसलिए आप लिख सकते हैं कोण A, O, C धन कोण C, O, B बराबर एक्सो अस्सी अंश या साथ एक्स धन आठ एक्स बराबर एक्सो अस्सी अंश या लिख सकते हैं आप पंदरह एक्स बराबर एक्सो अस्सी अंश इसलिए एक्स बराबर एक्सो अस्सी बटे बटे 15 या X बराबर 15 एकम 15 15 हो गया 30 यानि 15 दूनी 30 तो हुआ X बराबर 12 अंश इसलिए समीकरण 1 से जैसा हमने माना था कौन AOC बराबर 7X या यहां पर जब हम X का मान रखें हैं तो 7 गुना 12 अंश इस तरह से हमें मिलता है 84 अंश इसी तरह से कौन C O B बराबर 8X या हम इसको लिख सकते हैं X का मान जब हम रखेंगे तो मिलेगा 8 कौस्ठक में 12 अंश या 12 अठे 96 अंश तो कौन C O B बराबर मिला हमें 96 अंश और कौन A O C बराबर मिलता है 84 अंश चूंकि सभी कौनों के मान निकालने हैं इसलिए कौन देखें कौन B O D ये कौन A O C के बराबर होगा क्योंकि दोनों कौन सीरसा भी कौन हैं और इसलिए कौन B O D का मान होगा 84 अंश इसी तरह से चौन A O D ये कौन C O B के बराबर होगा क्योंकि ये दोनों सीरसा भी कौन है और इसलिए कौन A O D का मान होगा 96 अंश इस तरह से हमें दिए गए चितर के सभी कौनों के मान निकल गए कौन A O C बराबर 84 अंश कौन C O B बराबर 96 अंश कौन B O D बराबर 84 अंश और कौन A O D बराबर 96 अंश ये हमारा उत्तर